Hello friends, welcome to DCB biology. Myself Ashwini Jain Kaur और हम देख रहे हैं 10th biology का fifth chapter that is LIFE PROCESSES, जिसमें इन प्रीवियस वीडियो ट्यूटोरियल हमने ये देखा था कि ह्यूमन में TRANSPORTATION होता कैसे है। स्पेसिफिकली हमने the pumping system of our body that is heart and उसमें सर्कुलेशन कैसे होता है वो देखा था। आज हम ये देखेंगे कि सर्कुलेशन होने के बाद बॉडी के पास ब्लड कैसे पहुंचता है, किसके थ्रू पहुंचता है, मतलब ब्लड VESSELS कौन से हैं, उनका काम क्या है और उनका स्ट्रक्चर कैसा है। अलॉन्ग विद that इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम ये भी देखने वाले हैं कि ब्लड के अलावा भी कोई ऐसा फ्लूइड है जो TRANSPORTATION का काम करता है और जो ब्लड VESSELS है उनमें अगर लीक हो जाए तो उसे प्रोटेक्ट करने का काम कौन करता है। So let's start. अब हम बात करेंगे ब्लड VESSELS की। ब्लड VESSELS ये ह्यूमन में क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होने की वजह से है। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम का मतलब होता है ब्लड जो होता है वो क्लोज्ड ब्लड, ब्लड वेसल में से क्या करेंगे, ट्रैवल करेंगे और वो टिश्यूज़ के या सेल के डायरेक्ट कांटेक्ट में कभी नहीं आएंगे। हमारे बॉडी में तीन तरीके के ब्लड VESSELS होते हैं। एक होती है artery, second one is vein and third one is capillary. ठीक है, आर्टरी का काम होता है ब्लड को हार्ट से बॉडी तक लेके जाना। ठीक है, बॉडी ऑर्गन तक पहुंचाने का काम किसका होता है, आर्टरी का। So hot heart to body organ blood carry करने का मतलब हार्ट से ब्लड अवे लेके जाने का काम किया जाता है बाय आर्टरीज। वेन्स, वेन्स का काम होता है बॉडी ऑर्गन से ब्लड को हार्ट की तरफ वापस लेके आना, मतलब टुवर्ड्स द हार्ट ब्लड क्या करेगा, कैरी होगा इन दी वेन्स। एंड कैपिलरीज का काम होता है बॉडी के डिस्टिंक्ट रीजन पर, मतलब दूर दूर रीजन तक, हर एक सेल तक ब्लड को पहुंचाना। ठीक है, क्या काम होता है, हर एक सेल तक ब्लड को पहुंचाना। ये काम किसका होता है, ये काम होता है कैपिलरीज का। अब अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो जो आर्टरीज होती है, आर्टरी का जो स्ट्रक्चर है ये जनरली कैसे रहेगा, आर्टरीज का जो स्ट्रक्चर होता है ये जनरली लेस ल्यूमेन के साथ एंड थिक वॉल के साथ रहेगा। देखो आप यहाँ पे देख सकते हो ये आर्टरी है, आर्टरी की जो वॉल है वो वाइडर है than the vein. Why is it so, ऐसा क्यों किया होगा? तो देखिए आर्टरी का काम क्या है, आर्टरी ब्लड लेके जाती है अवे फ्रॉम दी हार्ट। ठीक है, अवे फ्रॉम द हार्ट, दिल से दूर, हार्ट से दूर वो ब्लड कैरी करने वाली, मतलब हार्ट डायरेक्टली पंप करेगा ब्लड को किसमें, इनटू द आर्टरी। जब हार्ट बम, प्लम्प पंप कर रहा है ब्लड को इनटू आर्टरी तो आर्टरीज के ऊपर प्रेशर ज़्यादा रहेगा, है ना, ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहेगा और ज़्यादा प्रेशर रहने की वजह से अगर इसका जो ब्लड वेसल की वॉल है वो नैरो रही या थिन रही तो क्या होगा, वो बस्ट हो सकती है। तो ये अवॉइड करने के लिए नेचुरली ही क्या हुआ है, आर्टरीज की जो वॉल होती है वो कैसे रहेगी, वो थिक वॉल रहेगी, काफ़ी थिक ऐसी वॉल रहेगी।
और इस वजह से उनका ल्यूमेन क्या होता है, नैरो हो जाता है। अब नैरो ल्यूमेन इंश्योर करता है फ्लो ऑफ द ब्लड। देखो जैसे अगर आप पाइप से पानी डाल रहे हो तो आप मोस्टली क्या करते हो, दूर तक पानी जाए इसलिए पाइप का आधा माउथ जो होता है वो थंब से बंद कर देते हो। जब आप आधा माउथ थंब से बंद कर दोगे तो वो प्रेशराइज होगा, वाटर जो है उसका फ्लो आएगा और वो प्रेशराइज होगा और दूर तक जाएगा। In a same way less lumen रहने की वजह से, थोड़ा सा कम ल्यूमेन रहने की वजह से क्या होता है, प्रेशर से जो ब्लड आ रहा है वो प्रॉपर फ्लो करेगा, वो पूरे फोर्स के साथ आगे जाएगा। इसलिए आर्टरीज का जो ल्यूमेन होता है वो नैरो होता है एंड जो वॉल होती है वो थिक होती है। कैसी होती है, थिक होती है। बट जब हम बात करते हैं वेन्स की, तो वेन्स को ब्लड लेके जाना है टूवर्ड्स दी हार्ट। वो बॉडी ऑर्गन से ब्लड ले रहा है और हार्ट की तरफ लेके जा रहा है, इसमें कोई भी ब्लड का प्रेशर उसके ऊपर आ नहीं रहा है। इस वजह से इसका जो ल्यूमेन होता है वो as compare to the artery thin रहेगा। इसका जो ल्यूमेन, सॉरी नॉट ल्यूमेन, इसका जो वॉल होता है, ब्लड वेसल का जो वॉल होता है वो as compare to the artery thin रहेगा और जो ल्यूमेन है ना वो वाइडर रहेगा, बड़ा रहेगा as compare to the artery. क्योंकि इसका काम क्या है, इसका काम है ब्लड को कलेक्ट करना फ्रॉम द बॉडी ऑर्गन और पहुंचाना टुवर्ड्स दी हार्ट। तो ये ध्यान में रखना कि आर्टरी ब्लड जो है वो हार्ट से ऑर्गन्स तक लेके जाती है, मतलब आर्टरी, um, uh, travel और transport the blood away from the heart towards the body organ and veins transport the blood towards the heart and away from the body organ. इसे याद रखिए, चाहे वो हेपेटल आर्टरी और वेन हो, रीनल आर्टरी वेन हो या फिर पल्मोनरी आर्टरी वेन हो, कोई भी आर्टरी है वो ब्लड हार्ट से दूर ही लेके जा रही है, कोई भी वेन है वो ब्लड हार्ट के पास ही लेकर आ रहा है and that is why structure is quite different. ठीक है, अब हम बात करेंगे कैपिलरीज का। तो जब आर्टरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके ट्रैवल करती है तो वो कन्वर्ट हो जाती है बहुत छोटे-छोटे माइन्यूट हेयर लाइक स्ट्रक्चर में, हेयर लाइक ब्लड वेसल्स में, जिसे हम कैपिलरीज कहते हैं। ये इंश्योर किया जाता है कि बॉडी के हर एक सेल के पास, हर एक पार्ट के पास ब्लड जो है वो पहुंचे। डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं बट इनडायरेक्ट कांटेक्ट में वो न्यूट्रिशन का, वेस्ट मटेरियल का एक्सचेंज करे। इस वजह से इसे क्या कहा जाता है, ये जो, अ, डाइवर्सिफिकेशन ऑफ द आर्टरी हुआ है, उसका जो ब्रांचिंग हुआ है उसे हम क्या कहते हैं, कैपिलरीज कहते हैं। और यही कैपिलरीज बाद में यूनाइट करके क्या बनाती है, venule, and that venule is going to be developed into the vein. मतलब आर्टरी आर्टियोल बना रही है, छोटी हो रही है, फिर उसके और बाइफर्गेशन हो रहे हैं जिसे हम कैपिलरीज कह रहे हैं। कैपिलरीज यूनाइट होके क्या बना रहे हैं, वेन्यूल, और वेन्यूल यूनाइट होके मतलब एक जगह जा रहा है और उसे हम क्या कहेंगे, फिर वेन्स कहेंगे। तो इस तरह से ये कनेक्टेड होती है, राइट। कैपिलरीज का काम आप सबको समझ में आया। जब हम आंखें मलते हैं और एक छोटी सी लाल कलर की लाइन हमें दिखाई देती है, that is nothing but the capillary. हर जगह कैपिलरी प्रेजेंट होती है, इसी वजह से तो फिंगर पे प्रिक भी किया तो भी ब्लड निकलना स्टार्ट होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ की कैपिलरी रप-, रप्चर हो जाती है। समझ में आ गया आपको आर्टरीज क्या है, वेन्स क्या है एंड कैपिलरीज क्या है, उनका स्ट्रक्चर कैसा है और वैसा स्ट्रक्चर क्यों है। अब बात करते हैं हम और एक कंपोनेंट की जो है LYMPH.
अब देखो, हमें ये पता है कि हमारा ब्लड जो है वो किससे बना हुआ है, प्लाज्मा एंड सेलुलर कंपोनेंट। ठीक है, सेलुलर कंपोनेंट कितने प्रकार के, तीन, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड PLATELATES। ठीक है, अब क्या होता है, जो ब्लड वॉल्स है, ब्लड VESSELS के जो वॉल्स है, जैसे कि, अ, वेन्स के वॉल्स या फिर आर्टरी के वॉल्स या कैपिलरीज के वॉल्स जो होते हैं ना, उस वॉल्स में से लिक्विड पोर्शन बाहर ऊज आउट होता है एंड कुछ सेल जैसे कि डब्ल्यूबीसी वो बाहर ऊज आउट होते हैं। तो उसमें क्या प्रेजेंट रहेगा, न्यूट्रिशन। और उस लिक्विड में, वो जो फ्लूइड होता है, उस फ्लूइड में, उस लिक्विड में टिश्यू एम्बेडेड होते हैं और उसे ही हम कहते हैं LYMPH या फिर टिश्यू फ्लूइड। LYMPH का दूसरा नाम क्या है, टिश्यू फ्लूइड, क्योंकि इसमें क्या होने वाला है, इसमें टिश्यूज एम्बेडेड होने वाले हैं। टिश्यूज को डायरेक्ट न्यूट्रिशन देने का काम कौन कर रहा है, LYMPH कर रहा है। वहाँ से वेस्ट मटेरियल लेने का काम कौन कर रहा है, LYMPH करता है। और डिफेंस डिफेंस देने का काम, डिफेंस मैकेनिज्म देने का काम या फिर वहाँ पे डब्ल्यूबीसी पहुँचाने का काम कौन कर रहा है, LYMPH कर रहा है। मतलब ब्लड में से न्यूट्रिएंट्स बाहर निकलते हैं, LYMPH में जाते हैं और LYMPH है जो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करेगा with the cells and tissues and the organs. Understood, समझ में आया? तो टिश्यूज किसमें एम्बेडेड होते हैं, LYMPH में, इसलिए इसे टिश्यू फ्लूइड भी कहा जाता है। LYMPH के बहुत सारे रोल हैं, ये न्यूट्रिशन देता है, ये वेस्ट मटेरियल लेता है, ये टिश्यूज़ को मैकेनिकल इंजुरी से बचाता है क्योंकि ये लिक्विड कंटेंट इर्द गिर्द रखता है जिससे मैकेनिकल फ्रिक्शन से टिश्यूज़ या ऑर्गन्स बच जाते हैं। उसी के साथ साथ ये डिफेंस करने का भी काम करता है। हमारे बॉडी में लिम्फेटिक सिस्टम होती है, LYMPH नोड्स होते हैं जिसके थ्रू ये LYMPH का सर्कुलेशन होता है। That is not incorporated in this year, तो हम इसे हायर, uh, स्टैंडर्ड में स्टडी करेंगे। अभी बस आप इतना समझ लीजिए कि जो LYMPH होता है उसे टिश्यू फ्लूइड भी कहा जाता है और उसमें ही टिश्यू फ्लडेड होते हैं। तो आपको ब्लड VESSELS क्या है ये समझ में आ गया और LYMPH क्या है ये भी समझ में आ गया, ऐसा मैं कंसिडर करती हूँ। अब हम बात करेंगे थर्ड पैरामीटर की, that is the what about if there is a internal injury to the veins और आर्टरी और अ कैपिलरी। ठीक है, मतलब हमारे ब्लड वेसल को अगर इंटरनल इंजुरी हो रही है तो उसके समय क्या होगा। तो जैसे मैंने अभी कुछ समय पहले बताया, हमारे ब्लड में तीन तरीके के सेल प्रेजेंट होते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट। ठीक है, आरबीसी को इरिथ्रोसाइट्स भी कहा जाता है because they are red in colour. WBC को ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है because they are colourless और व्हाइट इन कलर। PLATELATES को थ्रोम्बोसाइट भी कहा जाता है because their shape is like a thrombo. ठीक है, अब देखो ये जो प्लेटलेट होती है ना, इस प्लेटलेट का काम क्या है। जैसे कि आरबीसी का काम है ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रांसपोर्ट करना, डब्ल्यूबीसी का काम है डिफेंस मैकेनिज्म में पार्टिसिपेट करना या बॉडी को इम्यून सिस्टम देना। वैसे प्लेटलेट का काम क्या होता है, प्लेटलेट का काम होता है ब्लड क्लॉट करना। अब इसका क्या मतलब है, लेट्स अंडरस्टैंड दैट। ठीक है, इसको समझने की हम अब कोशिश करेंगे विद अ डायग्राम।
अब देखो, ये नॉर्मल ब्लड वेसल है, पूरी इंटैक्ट है, ठीक है। ये नॉर्मल ब्लड वेसल है जो कैसी है, पूरी की पूरी इंटैक्ट है। अब किसी सर्टन रीजन की वजह से यहाँ पे इंजुरी हो गई, तो जब इंजुरी होगी तो यहाँ से ब्लड क्या करेगा, बाहर लीक करेगा। जैसे ही ब्लड वहाँ से लीक करना स्टार्ट करता है, there is a generation of the signal, और उस सिग्नल के चलते जो PLATELATES उस ब्लड में फ्लो कर रहे थे वो वहाँ पे एक क्लॉट बना देते, एक टेम्पररी प्लग बना देते जब तक ये नीचे से सिंथेसिस ना कर ले। तो ये ब्लड क्लॉट जो है ये प्रिवेंट करता है ब्लड लॉस को, क्योंकि अगर कहीं पे भी इंटरनल हो या फिर एक्सटर्नल ब्लीडिंग हो, कहीं पे भी अगर ब्लीडिंग हो रहा है तो ये प्रेशर को न्यूट्रलाइज कर सकता है, प्रेशर को कम कर सकता है, जिसके चलते बॉडी के पूरे सेगमेंट तक, पूरे पूरे हिस्सों तक ब्लड ना पहुंचे। उसी के साथ साथ ब्रेन तक भी ब्लड पहुंचने को मुश्किल हो सकती है, क्योंकि ब्रेन को जो ब्लड पहुंचाना है वो अगेंस्ट द ग्रेविटी पहुंचाना है, ऊपर पंप करना है। आर्टरीज के ऊपर अगर प्रेशर ज़्यादा जनरेट हो रहा है तो वो भी डिफेक्टिव हो सकती है। इस वजह से इंटरनल इंजरी हो जाने के बाद में उसे इमीडिएटली क्योर करना बहुत इंपॉर्टेंट या मैंडेटरी हो जाता है। एंड फॉर that purpose हमारे बॉडी में एक मैकेनिज्म बना हुआ है जिसे हम ब्लड क्लॉटिंग कहते हैं। ब्लड क्लॉटिंग करने के लिए जो सेल्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो है थ्रोम्बोसाइट्स यानी प्लेटलेट, और उसी के साथ साथ प्लाज्मा में जो प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं जैसे कि थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन एंड फाइब्रिनोजेन। जैसे ही सिग्नल अराइज होता है कि लीकेज हो गया, प्रोथ्रोम्बिन का conversion in presence of calcium thrombin में किया जाता है, थ्रोम्बिन फाइब्रिनोजन का कन्वर्जन फाइब्रिन में कर देता है, और फाइब्रिन क्या करेगा, यहाँ पे एक मेश लाइक नेटवर्क बना देगा, एक जाला बना देगा, और वो जो जाला है किसकी वजह से बन रहा है, एक्टिवेटेड प्लेटलेट एंड फाइब्रिन की वजह से बन रहा है, and that is nothing but the blood clot. And वो क्लॉट क्या कर रहा है, वो सील कर रहा है ब्लड लॉस को। समझ में आया? तो हमारे ब्लड के फ्लो को कंटिन्यूअस रखने के लिए और लीकेज ना हो इसलिए कौन मेंटेनेंस करता है, प्लेटलेट मेंटेनेंस करते हैं। अंडरस्टूड? तो तीन सेगमेंट हमने देखे, एक ब्लड VESSELS, दूसरा LYMPH एंड तीसरा प्लेटलेट। ब्लड VESSELS कितने टाइप के बच्चों? तीन, artery, veins and capillaries. Artery का ल्यूमेन छोटा होता है, वॉल की थिकनेस ज़्यादा होती है ताकि वो ब्लड प्रेशर को सस्टेन कर पाए और प्रॉपर तरीके से ब्लड को डिस्टिंक्ट रीजन तक पंप कर पाए। आर्टरीज ही आके जाके किसमें बाइफर्केट हो जाती है, कैपिलरीज में, जो बॉडी के हर एक सेगमेंट तक, डिस्टिंक्ट रीजन तक, लाइक अ टीप, आईज, हर जगह तक क्या करेगी, ब्लड पहुंचाएगी। कैपिलरीज यूनाइट होके क्या बनाएगी, वेन्स, और वेन्स क्या करेगा, ब्लड को लेकर जाएगा टूवर्ड्स दी हार्ट। आर्टरीज कहाँ लेके जाती है ब्लड को, अवे फ्रॉम द हार्ट। जब टूवर्ड्स दी हार्ट ब्लड आता है फ्रॉम द वेन, तो वेन का जो ल्यूमेन होता है वो वाइडर होता है, जो वॉल होती है वो as compare to the artery thin होती है, राइट? अंडरस्टूड? दूसरा ये ध्यान में रखना कि आर्टरीज में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, exception pulmonary artery. Pulmonary artery ही ऐसी अकेली आर्टरी है जिसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है।
वैसे ही वेन्स में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, बट एक्सेप्शन पल्मोनरी वेन, क्योंकि पल्मोनरी वेन ही ऐसी अकेली वेन है जिसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। अंडरस्टूड। सेकंड सेगमेंट हमने देखा LYMPH. LYMPH जिसे हम टिश्यू फ्लूइड भी कहते हैं, ये ऐसा फ्लूइड है जिसमें टिश्यू एम्बेडेड होते हैं, उसमें न्यूट्रिएंट, वेस्ट मटेरियल वगैरह सब एक्सचेंज करने की कैपेबिलिटी है, बस उसमें प्रोटीन का कंटेंट कम होता है as compare to the blood. Understood. और उसके बाद में हमने देखा कि अगर ब्लड लीक कर रहा है, ब्लड VESSELS पे कहीं पे भी इंजुरी हो रही तो क्या होगा, PLATELATES एक्टिवेट हो जाएंगे, वो फाइब्रिनोजेन का कन्वर्जन फाइब्रिन में करने में मदद करेंगे, मेश लाइक स्ट्रक्चर बनाएंगे और एक प्लग बना देंगे जिसे हम ब्लड क्लॉट कहते हैं, और ब्लड का फ्लो या फिर लीकेज बंद हो जाएगा, ब्लीडिंग बंद हो जाएगी। Understood. I hope you understood this segment. यहाँ पर हम कंप्लीट करते हैं TRANSPORTATION in animal, specifically in the human being. In next video tutorial we are going to discuss about the TRANSPORTATION in plants, जिसमें हम बात करेंगे वैस्कुलर सिस्टम की, जाइलम एंड फ्लोएम की, water conduction, mineral conduction and food conduction की। अगर आपको ये वीडियो ट्यूटोरियल समझ में आया है तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बने रहिए DCB biology के साथ। तब तक के लिए be healthy, wealthy, peaceful, study well and yes, study smartly. Bye, have a great day ahead.